जिला परिषद परभनी डिटेल एस्टिमेट। इससे पहले के वीडियोस में हमने मेज़रमेंट शीट में ये तीसरा नंबर का आइटम कंप्लीट किया था, जो कि मुरुम का था। इसमें दो ग्रुप बनाए हैं हमने, एक ग्रुप ब्लैंकेटिंग और शोल्डर का, जिसकी क्वांटिटी ये है और उसका कंजम्पशन हम एक लेंगे। इसका एसएसआर में कंजम्पशन नहीं दिया हुआ है, जब एसएसआर आएगा हो सकता है उसमें मिल जाएगा हमें और ज़्यादा मिलेगा। अभी हम एक क्यूबिक मीटर के लिए एक कंसिडर करने वाले हैं मिनिमम जो भी है। वैसे जनरली उसका 1.2 भी हो सकता है, 1.2 से ज़्यादा भी हो सकता है। उसके बाद दूसरा जो ग्रुप बनाया है हमने, ये वन थर्ड क्वांटिटी लिया है इस आइटम नंबर एक के हिसाब से। आइटम नंबर एक की जो क्वांटिटी है उसका वन थर्ड क्वांटिटी 0.33, तो इसका कंजम्पशन हम एक ले लेंगे। आइटम एक ही रहेगा लेकिन उसकी दो कैटेगरी रहेगी रेट एनालिसिस में कंजम्पशन के हिसाब से। कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। ये हमारा रेट एनालिसिस है। सबसे पहले मैं यहाँ पेज लेआउट पे क्लिक करता हूँ, साइज़ पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद ए फोर, जिसकी वजह से यहाँ पर एक डॉटेड लाइन आती है जो कि पेज बॉर्डर के हिसाब से होती है। बॉटम में भी मिलती है हमें ये, इसके अंदर ही रहकर हम काम करेंगे। अब हमारा जो आइटम नंबर तीन है उसको बनाना है, तो ये दोनों आइटम में से कोई भी आइटम कॉपी किया जा सकता है। यहाँ पर क्लिक करना है, माउस का बटन प्रेस करके इसे ड्रैग करना है और इस तरीके से ड्रैग कर सकते हैं। माउस का जो शेप है, माउस के बटन का जो शेप है, कर्सर का शेप देखिए किस तरीके से है। कर्सर का शेप ऐसा होना बहुत ज़रूरी है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा ज़रूरी है। माउस का बटन प्रेस करके इस तरीके से ड्रैग करके इसे सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ क्लिक करना है, शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा, या यहाँ पर क्लिक कीजिए, शिफ्ट प्रेस करके यहाँ पर क्लिक कीजिए तो भी सिलेक्ट हो जाता है। होम टैब है ये, कॉपी, और यहाँ पर क्लिक करेंगे और पेस्ट कर देंगे। कंट्रोल सी और कंट्रोल we का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यहाँ क्लिक करेंगे, ऑटो फिट। आप देख सकते हैं कि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे खुद ब खुद आ चुकी है। ये सिलेक्शन छोड़ने के लिए कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करता हूँ मैं। ये चीज़ें एक दो तीन, यहाँ पर ये चौथी चीज़ लानी होगी, रेट बदलना होगा और लीड भी बदलना होगा। लेकिन हम ऐसा कंसिडर करेंगे कि ये ज़ीरो से बनाना है, तो यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, ये मेजरमेंट शीट है, तीन नंबर का आइटम है, यहाँ क्लिक करके एंटर करेंगे। बहुत ध्यान से काम करना है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि तीन नंबर का आइटम बना रहे हैं और लिंकिंग आइटम नंबर दो या एक की कर रहे हैं। यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल मेजरमेंट, यहाँ क्लिक करके एंटर करना है, इक्वल, मेज़रमेंट यहाँ क्लिक करके एंटर करेंगे। यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, मेज़रमेंट यहाँ क्लिक करके एंटर कर देंगे। मेज़रमेंट शीट से एक, दो, तीन, चार चीज़ें हमने लेके आए। अब इसका रेट लेकर आते हैं। ये हमारा एसएसआर है, यहाँ पर सन लिखा हुआ है, ये एसएसआर नंबर है, ये डिस्क्रिप्शन है, ये यूनिट है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये रेट है। तो हमें इस आइटम का रेट लेना है, तो ये चेक कर लेना है अच्छी तरीके से। यहाँ डबल क्लिक करेंगे, सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी करेंगे, यहाँ डबल क्लिक करेंगे हम और सिलेक्ट करके कंट्रोल we करेंगे। आप यहाँ भी सिलेक्ट करके कंट्रोल we कर सकते हैं, कंट्रोल we करेंगे, एंटर करेंगे। यहाँ पर मुरुम लगता है हमें, डबल क्लिक करके मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मुरुम टाइप कर देता हूँ। मुरुम की क्वांटिटी हमें एक ही लेना है। यहाँ पर देखिए हमने लॉक करके रखा है इस सेल को, तो ये एफ नाइन है अभी, ये एफ नाइन एटी एम एम के लिए था, मुझे मुरुम लग रहा है ग्यारह नंबर के लिए, तो मैं यहाँ ग्यारह कर दूंगा, क्लिक करके ग्यारह कर दिया। आप यहाँ पे डबल क्लिक करके भी उसे चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ नौ करना चाहता हूँ तो नौ कर सकते हैं। अगर यहाँ डबल क्लिक करके ग्यारह करेंगे तो ग्यारह भी हो सकता है। यहाँ डबल क्लिक करेंगे और इसे चेक कर लेंगे कि मुरुम का लीड बरोबर आया है या नहीं। तो ये देखिए ये मुरुम का ग्यारह नंबर बरोबर आ गया है। इस तरीके का सिलेक्शन छोड़ने के लिए कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करेंगे। अगर यहाँ डबल क्लिक करेंगे तो ये दोनों का कैलकुलेशन आ चुका है। क्लिक करता हूँ मैं, इक्वल करता हूँ, ये मेजरमेंट शीट है और ये ए है, यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देता हूँ। सेंटर में कर देते हैं, यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेंगे सेंटर, सेंटर जो है यहाँ पर हॉरिजेंटल होता है, तो यहाँ क्लिक कर देंगे। चेक करने वाला ये समझ जाएगा आइटम नंबर तीन है ये और उसका ये ए है और उसका ये रेट है। उसके बाद मैं ये टोटल को सिलेक्शन करता हूँ, कॉपी करेंगे, यहाँ क्लिक करके मैं पेस्ट करता हूँ। उसके बाद देखिए सिलेक्शन छोड़ने के लिए कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करेंगे। ये दोनों की मुझे ज़रूरत नहीं है, ये दोनों को मैं सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल मेजरमेंट, ये तीन नंबर का आइटम है हमारा, यहाँ क्लिक करके एंटर कर देंगे। यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, मेजरमेंट, ये बी की क्वांटिटी है हमारी, ये बी, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये तीन का ए का रेट था और ये तीन का बी का रेट है। यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे और ये मेजरमेंट है, यहाँ पर देखिए zero point three three, one third quantity है, इंटर करेंगे। यहाँ क्लिक करना है, इक्वल करना है, मेजरमेंट और यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देना है। इसकी दो कैटेगरी इसलिए बनाई गई है कि ये जो आइटम है इसके लिए कंजम्पशन एक लगेगा और तीन नंबर का आइटम का जो बी है उसके लिए कंजम्पशन इतना लगेगा। तो यहाँ कलर भी कर देते ताकि याद रहे, इसलिए इसे दो अलग अलग रेट एनालिसिस बनाए गए हैं। अगर डिपार्टमेंट कहता है कि एक लीजिए तो फिर इसकी कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। अगर डिपार्टमेंट कहता है कि यहाँ पर वन थर्ड क्वांटिटी मत लीजिए, एक लीजिए, तो आपको ये बनाने की कोई ज़रूरत नहीं, फिर इस तरीके से ही बनेगा एक सिंगल। लेकिन ये जो पॉइंट थ्री थ्री है ये कंजम्पशन कम है और ये किसी और आइटम के लिए लगता है, ये आइटम नंबर वन के लिए लगता है, इसलिए इसे अलग-अलग बनाया गया है। ये कंजम्पशन ये अलग है और इसका अलग है। इसका पीडीएफ करके दिखलाता हूँ मैं किस तरीके से ये दिखाई देगा। कंट्रोल एस करते हैं जिसकी वजह से ये सेव हो जाता है। कंट्रोल पी करेंगे, यहाँ पर क्लिक करने से ये जूम इन हो जाता है, इसका जूम बढ़ जाता है। यहाँ पर एक्सपोर्ट पीडीएफ, इसे डेस्कटॉप पे सेव कर लेते हैं। यहाँ क्लिक करेंगे डेस्कटॉप, इसे पब्लिश करने के लिए पब्लिश पर एक सिंगल क्लिक करेंगे। ये रेट एनालिसिस है, इसमें अब तक हमने तीन आइटम कर लिए हैं। नेम ऑफ वर्क रहता है और ये लीड चार्ट है। इसे इससे पहले की वीडियो में हमें इसका कैसे लीड कैलकुलेशन करते हैं वो देख चुके हैं हम। इसी तरीके से देखिए ये आइटम नंबर होता है, ये डिस्क्रिप्शन होता है, ये जो फैक्टर है उसे कंजम्पशन भी कहा जाता है। ये लीड चार्ट है जो कि हमने यहाँ से लिया है और ये रेट है जो कि एसएसआर से आता है और ये जो कंप्लीट रेट है ये एब्स्ट्रैक्ट शीट में जाता है। तो इस तरीके से आइटम नंबर एक, आइटम नंबर दो, आइटम नंबर तीन रेट एनालिसिस में रेडी हो चुके हैं। बोलते वक्त तो कुछ गलती हो जाती है, टेक्निकल गलती भी हो जाती है। अगर ऐसी कुछ गलती हो जाए तो हम आने वाले वीडियो में उसे दुरुस्त करेंगे, थोड़ा आपको समझ कर लेना है।